Hello India, welcome to Indian AI production. तो आज की इस वीडियो में हम क्या करेंगे, हम इंस्टॉल करेंगे कूड़ा को, हम इंस्टॉल करेंगे cuDNN को, उसके बाद हम इंस्टॉल करेंगे Anaconda Navigator को और एट the end में हम इंस्टॉल करेंगे PyTorch को। अब यहाँ पर हमारा मेन गोल क्या है कि हमारा मेन गोल ये है कि हम PyTorch का इस्तेमाल करेंगे और हमारा PyTorch हमारे सिस्टम में जो NVIDIA का GPU है उस GPU का एक्सेस करेगा। किस लिए? जब भी हम डीप लर्निंग का मॉडल ट्रेन करेंगे, उसको टेस्ट करेंगे या उसको हम इस्तेमाल करेंगे डिप्लॉयमेंट के लिए या इन्फ्रेंसिंग के लिए, ताकि वो GPU का इस्तेमाल करके जो भी ट्रेनिंग प्रोसेस है, इन्फ्रेंस प्रोसेस है, वो फास्ट में काम कर पाए। तो उसके लिए आपको जब भी आप PyTorch का इस्तेमाल करेंगे तो PyTorch की डिपेंडेंसी रहती है CUDA के साथ, cuDNN के साथ, और उसी के साथ आपको एक अच्छा खासा एनवायरनमेंट बनाना पड़ेगा। उसके लिए आपको Anaconda को इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो आज का हमारा एजेंडा यही रहेगा कि आपको सबसे पहले CUDA को इंस्टॉल करना है, बेसिकली CUDA Toolkit को, जो आपको वर्जन चाहिए वो आप इंस्टॉल कर सकते हो। उसके बाद आपको cuDNN को इंस्टॉल करना पड़ेगा। अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, cuDNN को इंस्टॉल करने से पहले सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा कि भाई CUDA का वर्जन क्या है, उसके हिसाब से आपको cuDNN को इंस्टॉल करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर cuDNN की जो डिपेंडेंसी वो है CUDA के ऊपर, CUDA Toolkit के ऊपर। नेक्स्ट आपको Anaconda install करना पड़ेगा। यहाँ पर आपको Anaconda में कोई दिक्कत नहीं है, कौन सा वर्जन है क्या है उसका आपको कोई दिक्कत नहीं रहती है। जस्ट आपको Anaconda site के ऊपर जाना है और उसको इंस्टॉल करना है, राइट। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, नेक्स्ट हम PyTorch को इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, PyTorch को इंस्टॉल करने से पहले आपको ध्यान रखना पड़ता है आपके सिस्टम में CUDA का कौन सा वर्जन है, बेसिकली CUDA Toolkit का वर्जन क्या है, उसके हिसाब से आप क्या कर सकते हो, PyTorch को इंस्टॉल कर सकते हो, राइट। तो ये हमारा एजेंडा है और उसी के साथ आपकी जो भी रिक्वायरमेंट होंगी, इसके अलावा जो भी आपके पैकेज होंगे आप इजीली इंस्टॉल कर सकते हो PyTorch को इंस्टॉल करने के बाद। तो चलो आज की इस PyTorch with GPU access installation को हम स्टार्ट करते हैं। आपको यहाँ पर डिस्क्लेमर देना चाहूंगा, यहाँ पर जो हमारा इंस्टॉलेशन होने वाला है, इंस्टॉलेशन के लिए आपको अराउंड आपको 8 GB आपको डेटा कंजम्पशन लगेगा। और इस इंस्टॉलेशन प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए it's depend on your system, it's depend on your internet connection. तो अप्रोक्सीमेटली आप यहाँ पर कंसिडर कर सकते हो आपको 3 घंटे लग सकते हैं, अप्रोक्सीमेटली 3 घंटे लग सकते हैं। मान लो आपने कोई गड़बड़ी कर ली है या आपका इंटरनेट कनेक्शन स्लो होगा तो आपको 8 घंटे भी लग सकते हैं। और उसके अलावा भी मान लो आपने थोड़ी बड़ी मिस्टेक कर ली है जो मैंने आपको ट्यूटोरियल में बताया है, उसको आप फॉलो नहीं करते हो तो आपको 1 दिन भी लग सकता है, 2 दिन भी लग सकते हैं या 3 दिन भी लग सकते हैं, क्योंकि आपको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा, फिर से आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा, राइट। तो आपको जो भी मैंने स्टेप्स बताई है उसको थोड़ा ध्यान देके आपको करना है। आपको नहीं समझ में आता है पहले वीडियो में तो आपको इस वीडियो को दोबारा देखना है, उसके बाद 3 बार देखो और उसके बाद आप इंस्टॉलेशन स्टार्ट करो ताकि आपका जो टाइम है वो वेस्ट ना हो जाए। आज के वीडियो में जो भी वेबसाइट को हम इस्तेमाल करेंगे, जो भी सॉफ्टवेयर को हम डाउनलोड करेंगे, उसको किस तरीके से डाउनलोड करना है, कौन सी वेबसाइट से डाउनलोड करना है, उसकी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो चलो आज के इस इंस्टॉलेशन की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज के इस वीडियो में हम क्या करेंगे, हम CUDA का वर्जन रहेगा, हमारा CUDA का वर्जन रहेगा 11.1 और CUDA को सबसे पहले आपको ध्यान रखना है, कूड़ा को आप इंस्टॉल करेंगे तो उसके बाद आपको उस कूड़ा DNN को आपको इंस्टॉल करना है। तो कूड़ा DNN को इंस्टॉल करने से पहले आपको देखना पड़ेगा कि भाई cuDNN किसको सपोर्ट करता है। तो जैसे कि यहाँ पर आप इस ब्लॉग की मैं आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कि भाई ये जो कूड़ा 11.1 है उसको आपको इंस्टॉल करेंगे तो उसके बाद आपको cuDNN 8.0.5 आपको इंस्टॉल करेंगे तो चलेगा। उसी के साथ आप 8.0.4 आप इंस्टॉल करेंगे तभी भी चलेगा, राइट। तो आप और स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर और नेक्स्ट वर्जन तो अवेलेबल नहीं है 11.1 के, लेकिन आप स्क्रॉल अप करेंगे तो यहाँ पर ये अवेलेबल है 8.1.0, 8.1.1 ये अवेलेबल है, ये वाला अवेलेबल नहीं है, राइट। यहाँ पर आप देख सकते हो। तो इसी तरीके से आपको चेक करना है सबसे पहले, जब भी आप cuDNN का कोई भी वर्जन आप इंस्टॉल करना चाहते हो तो सबसे पहले वो कंपेटेबल है कि नहीं है कूड़ा के वर्जन के साथ। तो हम क्या करेंगे, हम ए वाला वर्जन इंस्टॉल करेंगे 8.1.1 जो cuDNN का रहेगा, वो सपोर्ट करता है कूड़ा 11.0 को भी, 11.1 को भी एंड 11.2 को भी, राइट। और ध्यान रखना है अभी जो लेटेस्ट है, जिस वक्त मैं इस वीडियो को क्रिएट कर रहा हूँ उस वक्त हमारे कूड़ा का जो लेटेस्ट वर्जन है वो है 11.1 एंड cuDNN का जो लेटेस्ट वर्जन है वो है 8.2.2। पर ध्यान रखना है जब भी आपका कोई प्रोजेक्ट रहेगा तो आपको ज़्यादा गड़बड़ी नहीं करनी है, मतलब आपको ज़्यादा ये नहीं सोचना कि भाई मैं सब कुछ लेटेस्ट लेटेस्ट लूंगा, नहीं। ध्यान रखना है कोई भी पैकेज लेटेस्ट आपको इंस्टॉल करना नहीं है, क्योंकि जब भी आप कोई पैकेज का इस्तेमाल करते हो तो उस पैकेजेस के साथ मल्टीपल पैकेजेस डिपेंडेंट रहते हैं। तो कोई भी नया पैकेज आता है तो उसके ऊपर जो डिपेंडेंट पैकेज रहते हैं उनको कंपेटेबल होने के लिए टाइम लगता है, उन डेवलपर को उसके साथ कंपेटेबल बनाने के लिए टाइम लगता है। तो आपको ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी है, राइट। तो हो सके तो आप पुराने से पुराना वर्जन इंस्टॉल करने की कोशिश कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने 11.1 लिया है और cuDNN का भी मैंने थोड़ा लेटेस्ट बट ओल्ड इस वर्जन को लिया 8.1.1। ओके, अब हमारे रिक्वायरमेंट तो फुलफिल हो चुके हैं। तो सबसे पहले आपको अभी क्या करना है, आपको कूड़ा को इंस्टॉल करना है। तो कूड़ा को इंस्टॉल करने के लिए ये मैं आपको लिंक दे दूंगा, राइट। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। और इसी के साथ आप बोलोगे कि भाई हमारे पास तो 11.1 नहीं है, अभी हमें कोई और दूसरा वर्जन इंस्टॉल करना है। तो उसके लिए यहाँ पर मैं आपको कूड़ा की आर्काइव इस लिंक को मैं दे दूंगा। इसके ऊपर आप जाओगे तो जो भी कूड़ा का वर्जन आपको चाहिए वो आप डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर आर्काइव है, तो यहाँ पर आप अभी लेटेस्ट वर्जन देख सकते हैं 11.4.2, ये अभी सितंबर में लॉन्च हो चुका है 2021 में। और इससे नीचे आप आओगे तो आपको सबसे जो फर्स्ट वर्जन आया था जून 2007 में 1.0, तो ये भी आपको वर्जन डाउनलोड करने के लिए यहाँ से मिल जाएगा। तो जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आप वर्जन को डाउनलोड कर लो। तो अभी हम क्या करेंगे, हम इंस्टॉल करने वाले हैं 11.1.0, 11.1.0। तो इसको मैं राइट बटन क्लिक करके नए टैब में ओपन करूंगा।
और उसके बाद अभी हम बात करने वाले विंडोज़ के बारे में, तो हम क्या करेंगे, इस विंडोज़ के ऊपर क्लिक करेंगे। लिनक्स में आप चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, उसके ऊपर भी हम स्पेशल वीडियो बना देंगे। तो अभी हम विंडोज़ इस बटन के ऊपर क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आर्किटेक्चर है, ये 32 बिट एंड 64 बिट को सपोर्ट करता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, ये ऑटोमेटिकली सेलेक्ट कर लेता है। नेक्स्ट यहाँ पर आप वर्जन कौन सा चाहते हो, विंडोज़ 10 चाहते हो, सर्वर के लिए इंस्टॉल करना चाहते हो या सर्वर 16 के लिए इंस्टॉल करना चाहते हो, 19 या 16 के लिए। तो फिलहाल हम विंडोज़ 10 के लिए करने वाले हैं, तो हम 10 के ऊपर क्लिक करेंगे। 10 के ऊपर क्लिक करने के बाद इंस्टॉलेशन आपको टाइप पूछा जाएगा, exe file चाहिए या एग्जीक्यूटेबल नेटवर्क के ऊपर चाहिए। तो हम लोकल के ऊपर हम करेंगे, तो लोकल के ऊपर क्लिक करने के बाद क्या होता है, पूरी की पूरी exe file download हो जाती है। अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना, उस exe file का जो टोटल साइज है वो है अराउंड 3.1 GB, 3.1 GB ध्यान रखना है। और यहाँ पर आपको बोल दिया गया कि भाई इंस्टॉलेशन करने के लिए यहाँ पर जो पैकेज डाउनलोड हो जाएगा आपके सिस्टम में, उसको डबल क्लिक करो और उसका दो इंस्टॉलेशन होना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलो यार इस डाउनलोड बटन के ऊपर क्लिक करते हैं। फिर से आपको बताना चाहूँगा, मान लो आपका मोबाइल नेटवर्क का इस्तेमाल आप कर रहे होंगे, तो जैसे कि आप जियो है, वोडाफोन है, एयरटेल है, कोई भी आइडिया है, तो आपके पास 2 GB का पैकेज होगा तो वो काम नहीं करेगा। आपको मैं सजेस्ट करूंगा कि आपके सिस्टम लैन के साथ कनेक्ट हो या कोई बेस्ट वाईफाई हो जो अनलिमिटेड डेटा देता हो या 3.1 से ज़्यादा डेटा देता हो, तभी आपको डाउनलोडिंग स्टार्ट करनी है। नहीं तो आप आधी अधूरी छोड़ के जाओगे तो ये पैकेज सही तरीके से काम नहीं कर पाएगा, राइट। मेरे सिस्टम अभी जियो फाइबर से कनेक्ट है तो <laughs> मुझे कोई दिक्कत नहीं है, 100 MB पर सेकंड की स्पीड है, राइट, आपको दिखाई दूंगा। तो चलो इसके ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हो तो आपका यहाँ पर exe file है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाता है और इसी के साथ आपको ये पॉपअप आता है। तो कुछ लेटेस्ट न्यूज़ रहती है एनवीडिया की, तो इसको मैं क्लोज करूंगा, आप चाहो तो पढ़ सकते हो। और यहाँ पर बता दिया कि भाई इसको इंस्टॉल होने के लिए, सॉरी उसको डाउनलोड होने के लिए 4 मिनट लगते हैं। तो मेरे पास मैंने आपको पहले ही बता दिया कि भाई मेरे पास जो इंटरनेट स्पीड है वो बहुत तगड़ी है। यहाँ पर आप देख सकते हो 91 98 MB पर सेकंड, तो बेसिकली मेरे पास 100 MB पर सेकंड की स्पीड है और ये मेंटेन करती है जो हमारा जियो फाइबर है बहुत सही तरीके से हमारे एरिया में स्पीड देता है। देख सकते हो 100 MB भी था अभी, इसीलिए मेरे सिस्टम में 4 मिनट लग रहे इसको डाउनलोड होने के लिए। और आपके केस में दोस्तों आपका इंटरनेट स्पीड बहुत कम होगा तो आपके सिस्टम में डाउनलोड होने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लग सकता है। It might be 1 hour, 2 hour and 3 hour, okay. तो आपके इंटरनेट स्पीड के ऊपर डिपेंड करता है। मैं तो आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आपके सिस्टम को अच्छा खासा इंटरनेट कनेक्शन लगवा लो, क्योंकि आगे चल के cuDNN भी हम इंस्टॉल करेंगे, उसी के साथ हम TensorFlow को भी इंस्टॉल करेंगे, तो हमें अराउंड आप कंसिडर कर लो 5 या 6 GB हमें डेटा लगेगा इस इंस्टॉलेशन प्रोसेस को कंप्लीट होने के लिए, राइट, ओके। तो अभी मैं डाउनलोडिंग को स्टॉप करूंगा क्योंकि ऑलरेडी मेरे सिस्टम में मैंने इसको डाउनलोड किया है, तो इसको मैं पॉज करूंगा, ओके। नेक्स्ट अभी हमें क्या करना है, अब हमें क्या करना हमें cuDNN को भी हमें डाउनलोड करना है। तो यहाँ पर एक मैं नई टैब ले रहा हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पर एक मेरे पास लिंक है, इस लिंक को आपको मैं दे दूंगा। इस लिंक में आप जाओगे तो आपको cuDNN की आर्काइव मिल जाएंगी, मतलब सारे के सारे वर्जन आपको मिल जाएंगे, पुराने से लेकर लेटेस्ट तक। तो यहाँ पर इसका आप पुराना वर्जन देखना चाहते हो तो आप सबसे नीचे आ जाओगे, स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर जो cuDNN का जो फर्स्ट वर्जन था वो था V1, okay. और उसके बाद आप स्क्रॉल अप करोगे तो यहाँ पर आपको पूरे के पूरे वर्जन मिल जाएंगे। और लेटेस्ट वर्जन है cuDNN का 8.2.2, जो जुलाई 6, 2021 को ये रिलीज हो चुका है और ये सपोर्ट करता है 11.4 कूड़ा को, राइट। बट अभी हम लेटेस्ट भी नहीं लेंगे और पुराना भी नहीं लेंगे, राइट। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम लेने वाले हैं कूड़ा का cuDNN का 8.1.1 वर्जन, जो फरवरी 26, 2021 में रिलीज हुआ था। और ये कूड़ा के 10. कूड़ा के 11.0, कूड़ा के 11.1 एंड कूड़ा के 11.2 को सपोर्ट करता है, राइट। तो आपके प्रोजेक्ट के हिसाब से आपको वर्जन लेना है, लेकिन ध्यान रखना है जो भी आप cuDNN को इंस्टॉल करेंगे वो आपके सिस्टम में जो भी कूड़ा अवेलेबल है उसको सपोर्ट करता हो, नहीं तो ये काम नहीं करेगा। तभी आपको क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। तो ऑब्वियसली अभी हम विंडोज के ऊपर हम काम कर रहे हैं तो हम यहाँ पर आना है और यहाँ पर आपको दिख रहा है cuDNN library for Windows x86। 86 का मतलब होता है 32 बिट। तो यहाँ पर 64 बिट के लिए अवेलेबल नहीं है, आप कितना भी सर्च करोगे तो आपको नहीं मिलेगा, राइट। तो आपको इसी के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस एकदम सिंपल है, इसके ऊपर मैं स्पेशल ट्यूटोरियल बना दूंगा। बना देने के बाद आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक मिल जाएंगे, राइट। फिलहाल के लिए मैंने वीडियो बनाया नहीं है। और यहाँ पर आप बोलोगे कि भाई आपके सिस्टम में तो ये ऑटोमेटिक डाउनलोड हो चुका है। हाँ भाई, मेरे सिस्टम में डाउनलोड इसलिए हो चुका है क्योंकि मैंने इसके ऊपर लॉगिन किया है। आप देख सकते हो यहाँ पर मेरा लॉगिन हो चुका है, राम नाम से मेरा अकाउंट क्रिएट हो चुका है, ओके। तो ये अकाउंट किस तरीके से क्रिएट करना है इसके ऊपर मैं फिर से बताना चाहूंगा, एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पर 661 MB की इसकी साइज थी और ये भी अभी फास्ट में इंस्टॉल हो चुका है, लेकिन मुझे इसकी जरूरत, ये भी फास्ट में डाउनलोड हो चुका है, इसकी मुझे ज़रूरत नहीं थी तो इसको मैंने पॉज कर लिया है, राइट। तो यहाँ पर मेरे सिस्टम के डाउनलोड फोल्डर में आ जाऊंगे तो यहाँ पर हमने सबसे पहले कूड़ा का 11.1.0 को हमने डाउनलोड किया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी जो साइज थी 3.1 शो कर रही थी, लेकिन अभी हमारे सिस्टम में 2.92 GB show कर रही है। नेक्स्ट हमने cuDNN को हमने डाउनलोड किया था, उसका जो वर्जन है वो है 8.1.1.3, राइट, 33, और ये अभी जिप फाइल में अवेलेबल है। तो ये दोनों फाइल हमारे सिस्टम में अभी डाउनलोड हो चुकी है। I hope आपके सिस्टम में भी ये सही तरीके से डाउनलोड हो चुकी होंगी। मान लो ये सही तरीके से डाउनलोड नहीं हो चुकी होंगी तो आपको दिक्कत आएगी, राइट।
तो मैं यही कंसिडर करता हूँ कि आपके सिस्टम में अभी ये दोनों पैकेज सही तरीके से डाउनलोड हो चुके हैं। अब हमें क्या करना है, हमें स्टेप बाय स्टेप सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें कूड़ा को इंस्टॉल करना है। नेक्स्ट हमें cuDNN को इंस्टॉल करना है। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम TensorFlow को इंस्टॉल करेंगे। लेकिन ध्यान रखना है आपके सिस्टम में Anaconda Navigator भी इंस्टॉल होना चाहिए। नहीं होगा तो I card में या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएंगे, जिसको आप फॉलो करेंगे तो आप इजीली Anaconda Navigator को भी इंस्टॉल कर पाओगे, राइट। तो टोटल कितने सॉफ्टवेयर हमें चाहिए, कूड़ा, उसके बाद cuDNN, उसके बाद एनाकोंडा, उसके बाद TensorFlow package को हम इंस्टॉल करेंगे, राइट। और हार्डवेयर की क्या रिक्वायरमेंट है, हार्डवेयर हमारे पास एनवीडिया का GPU होना चाहिए, एनवीडिया का GPU होना चाहिए। और आप बोलोगे कि भाई हमारे पास कौन सा GPU होना चाहिए, तो उसके लिए क्या करना है, उसके लिए भी मेरे पास एक लिंक है, इस लिंक के ऊपर आपको जाना है, जो यहाँ पर आपको बता देगा कि भाई कौन सा आपका हार्डवेयर कंपेटेबल है कूड़ा के साथ, राइट। तो इसको मैं क्लोज करूंगा। तो इस तरीके से आपको कुछ इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर बोलेगा your GPU computer compatibility, तो आप इसको पढ़ो और आगे बढ़ो। तो यहाँ पर जस्ट आपका जो भी होगा, जैसे कि कूड़ा इनेबल डेटा सेंटर होगा, तो यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करो, यहाँ पर बता दिया जाएगा कि भाई कौन सा GPU compatible है, राइट। और आप नीचे आओगे तो आपका एनवीडिया क्वाड्रो, राइट, तो ये अलग अलग आपके GPU के नाम है, RTX है, डिफरेंट डिफरेंट GPU के नाम है, यहाँ पर आप देख सकते हो। उसके बाद आपका मान लो टाइटन है, जेटसन है, तो यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट आपके GPU के नाम मिल जाएंगे। आप चेक करो एक बार और आपको पता चलेगा कि भाई आपका GPU compatible है कि नहीं है, राइट। और फॉर सिंप्लिसिटी के लिए आपको बताना चाहूँगा कि भाई आपका जो भी GPU होगा एनवीडिया का, राइट, बेसिकली वो कंपेटेबल रहता ही है कूड़ा के लिए, राइट। तो ये सारे के सारे लिंक मैं आपको दे दूंगा, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। और आपको समझ में नहीं आता है तो इस वीडियो को बार बार देखो, आपका काम हो जाएगा, राइट। तो अभी सबसे पहले हमारे इंस्टॉलेशन स्टेप है कूड़ा 11.1 को हम इंस्टॉल करेंगे। आपके केस में कोई भी वर्जन हो सकता है कूड़ा का। तो इसको इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आपको राइट बटन के ऊपर क्लिक करना है। राइट बटन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको रन एज ए एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे आप रन एज ए एडमिनिस्ट्रेटर करते हो तो आपको एक पॉपअप आ जाता है, तो ये वहां पर आपको परमिशन पूछी जाती है, तो जस्ट आपको एस बटन के ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे आप एस बटन के ऊपर क्लिक करते हो तो उसके बाद आपको इस तरीके का पॉपअप आता है। यहाँ पर आपको पूछा जाता है please enter the folder where you want to temporary extract the NVIDIA CUDA toolkit, if the folder does not exist it will be create for you, right. तो ये बाय डिफॉल्ट एक टेम्पररी फोल्डर क्रिएट कर देते हैं। आप चाहो तो कोई भी लोकेशन पे आप उस पैकेज को एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। जैसे कि मान लो आपके सी ड्राइव में जगह अवेलेबल नहीं है तो आप डी ड्राइव, ए ड्राइव, जो भी आपकी ड्राइव है उस ड्राइव का पार्ट डाल दो, वहां पर पैकेज एक्सट्रैक्ट होगा, चिंता करने की जरूरत नहीं, वहां पर इंस्टॉल नहीं होगा। ओके, तो आपको जस्ट ओके बटन के ऊपर प्रेस करना है।
आपकी जो EXE file रहती है वो एक्सट्रैक्शन करना स्टार्ट हो जाती है। एक्सट्रैक्शन होने के लिए आपके सिस्टम के हिसाब से टाइम लगेगा, क्योंकि अभी जो हमारे पास जो EXE file है वो है 2.92 GB है, अराउंड 3 GB की हमारे पास फाइल है। एक्सट्रैक्शन कंप्लीट होने के बाद जो हमारा nvidia CUDA package है वो सर्च करता है कि आपकी जो सिस्टम है वो कंपेटेबल है कि नहीं है nvidia CUDA 11.1 को इंस्टॉल करने के लिए। उसके बाद आपको इस तरीके का पॉपअप मिल जाएगा। यहाँ पर सिस्टम चेक का आपको यहाँ पर टिक मिल जाएगा। नेक्स्ट आपको यहाँ पर कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है, एग्रीमेंट है, लाइसेंस है, आपको nvidia के पढ़ना है तो पढ़ सकते हो। और एट the end में आपको एग्री एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हो तो आपको इंस्टॉलेशन ऑप्शन आ जाता है। एक है एक्सप्रेस रिकमेंडेड है और दूसरा है कस्टम एडवांस। तो हम यहाँ पर कस्टम नहीं करेंगे, जो भी हमारे पास एक्सप्रेस है उसी को हम रहने देंगे और उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट बटन के ऊपर क्लिक करते हुए। नेक्स्ट आपको यहाँ पर CUDA visual studio integration के लिए पूछा जाएगा, तो यहाँ पर आपको टिक कर देना है I understand and wish to continue installation regardless, इसके ऊपर आपको टिक करना है। नेक्स्ट आपको नेक्स्ट इस बटन के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर प्रिपरेशन फॉर इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएंगे और यहाँ पर सिस्टम टू सिस्टम यहाँ पर आपको टाइम लगेगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हो इंस्टॉलेशन इन प्रोग्रेस स्टार्ट हो चुका है, इंस्टॉलिंग इनसाइड सिस्टम। तो यहाँ पर इंस्टॉलेशन होने के लिए भी थोड़ा टाइम लग सकता है, it's depend on system to system. जैसे आपका इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाता है उसके बाद आपको इस तरीके का पॉपअप आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको थोड़ा ध्यान रखना है, यहाँ पर बोल दिया गया है Nsight visual studio edition summary. तो यहाँ पर आपको जानकारी देखनी पड़ेगी कि भाई हमारे इस सिस्टम में क्या क्या इंस्टॉल हुआ है और क्या क्या इंस्टॉल नहीं हुआ है। तो जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा है एनसाइट मॉनिटर इंस्टॉल हो चुका है और यहाँ पर not install हमारे पास यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट पैकेजेस है जो यहाँ पर कुछ बोला गया कि भाई हमें कुछ मिला नहीं है तो हम यहाँ पर कुछ इंस्टॉल नहीं कर पा रहे। तो ध्यान रखना है दोस्तों, अभी मेरे सिस्टम में nvidia GPU नहीं है। जस्ट फॉर डेमोन्स्ट्रेशन पर्पस के लिए यहाँ पर आपको मैं बता रहा हूँ कि भाई किस तरीके से हम nvidia CUDA को इंस्टॉल करते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर ये फाउंड नहीं मिला है, लेकिन आपको ध्यान रखना है आपके सिस्टम में nvidia का GPU होना चाहिए जो कंपेटेबल है CUDA के लिए, तभी आपको यहाँ पर वॉज not found का एरर नहीं मिलेगा। और मान लो आपके सिस्टम में nvidia graphics card होने के बावजूद भी आपको ये एरर मिलता है तो उसको आपको सॉल्व करना पड़ेगा, राइट। फिर से आपको बताना चाहूंगा कि आपके केस में ऐसा कुछ not found और not install का ऑप्शन नहीं आएगा, सारे के सारे पैकेज इंस्टॉल हो जाएंगे क्योंकि आपके पास nvidia का GPU है। ओके, जैसे ही ये कंप्लीट इंस्टॉलेशन हो जाता है उसके बाद आपको नेक्स्ट इस बटन के ऊपर क्लिक करना है। तो इससे क्या होगा कि आपका जो भी इंस्टॉलेशन है वो फिनिश हो जाएगा और उसके बाद आपको लॉन्च करना है सैंपल। यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट चेक बॉक्स आएंगे क्योंकि अभी मेरे पास मैक्सिमम पैकेज इंस्टॉल नहीं हो चुके हैं, उसकी वजह से यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट चेक बॉक्स आए नहीं है। लेकिन आपके सिस्टम में डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पर अराउंड 3 चेक बॉक्स आएंगे और उसको आपको सडनली उनको लॉन्च करना है नहीं करना है, तो आपको क्या करना है, चेक बॉक्स को अनटिक करना है। लेकिन आप उसको लॉन्च करना चाहते हो तो आप उसको टिक कर सकते हो, लेकिन हमारे केस में उनको लॉन्च करने की अभी फिलहाल जरूरत नहीं है। तो हम क्या करेंगे, हम डायरेक्ट इस क्लोज बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। तो इस तरीके से आपने देखा कि हम एनवीडिया का कूड़ा जो भी वर्जन है 11.1, 10.2, 10.0, 11.2, 11.4 जो भी लेटेस्ट वर्जन है, तो इस तरीके के आप डिफरेंट डिफरेंट कूड़ा के पैकेजेस आप इंस्टॉल कर सकते हो। एकदम सिंपल है, जो भी बाय डिफॉल्ट सेटिंग है उसको वैसे ही रहने दो और उसके बाद आप नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाओगे तो within a fraction of minutes आपका जो भी कूड़ा का पैकेज है वो इंस्टॉल हो जाएगा। तो चलो अभी हम क्या करते हैं, क्लोज बटन के ऊपर क्लिक करते हैं। तो इस तरीके से हमने कूड़ा को इंस्टॉल किया है हमारे विंडोज सिस्टम में। अब आपको देखना है कि भाई कूड़ा कहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। तो जैसे आपने इस पैकेज को आपने इंस्टॉल करना स्टार्ट किया था उसी वक्त आपको पाथ बताया गया था, लेकिन अभी आपको क्या करना है, आपको जाना है लोकल डिस्क सी में। ड्राइव सी में आने के बाद आपको क्या करना है, आपको प्रोग्राम फाइल्स के ऊपर क्लिक करना है। प्रोग्राम फाइल में आने के बाद आपको ये फोल्डर सर्च करना है nvidia GPU computing toolkit, तो इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको कूड़ा इस तरीके का फोल्डर मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक फोल्डर मिलेगा V11 1.1 और जो भी आपका कूड़ा का वर्जन होगा वो यहाँ पर मेंशन करेगा। V मतलब होता है वर्जन और यहाँ पर 11.1 का मतलब होता है जो हमारा कूड़ा का वर्जन है वो है 11.1। तो आपने जो भी वर्जन सेलेक्ट किया होगा वो यहाँ पर शो हो जाएगा। तो इसके अंदर जाते हैं। इसके अंदर जाने के बाद आपको इस तरीके का फाइल स्ट्रक्चर मिलेगा। किस तरीके का? इस तरीके का। तो यहाँ पर हमें कौन से कौन से फोल्डर में हम इंटरेस्टेड है, एक है बिन फोल्डर, दूसरा है इंक्लूड फोल्डर, तीसरा है लिब फोल्डर। तो इन फोल्डर में हम इंटरेस्टेड है, तो इन फोल्डर को आपको ध्यान में रखना है। फिर से आपको बताना चाहूंगा कि आपका जो इंस्टॉलेशन पाथ रहेगा आपके सिस्टम में बाय डिफॉल्ट यही रहता है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये बाय डिफॉल्ट पाथ है, आपके सिस्टम में भी सेम रहेगा। तो इस पाथ को आपको ध्यान में रखना है और इसमें बिन, इंक्लूड एंड लिब इन तीनों फोल्डर को हमें ध्यान रखना है। तो चलो अभी हम क्या करते हैं, इसको मिनिमाइज करते हैं। अब हमें क्या करना है, जो भी हमारा कूड़ा DNN हमने जो डाउनलोड किया है, जहां पर भी आपने डाउनलोड किया है वहां पर जाना है। तो अभी मेरे केस में जो डाउनलोड फोल्डर है वहीं पे अवेलेबल है कूड़ा DNN। तो अभी इसको हमें क्या करना है, अभी इसको हमें सबसे पहले अनजिप करना है, मतलब उसको एक्सट्रैक्ट करना है। तो एक्सट्रैक्ट करने के लिए जो भी आपका सॉफ्टवेयर है उसका इस्तेमाल करो। मेरे सिस्टम में अभी यहाँ पर हम क्या करेंगे, राइट बटन क्लिक करके यहाँ पर एक्सट्रैक्ट here के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो within a fraction of second में जो भी हमारा कूड़ा मतलब CUDNN जो पैकेज डाउनलोड किया था वो अभी एक्सट्रैक्ट हो रहा है। और यहाँ पर थोड़ा हमें टाइम लग रहा है क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो कूड़ा CUDNN जो हमारा पैकेज है वो है 660 MB का। तो जो भी वर्जन है उसके हिसाब से इसका पैकेज का साइज रहता है, तो अराउंड हाफ GB का तो रहेगा ही आपके केस में भी। तो आपको थोड़ा यहाँ पर इंतजार करना है।
तो यहाँ पर हमारा CUDA DNN extraction successful हो चुका है और यहाँ पर ये हमारा फोल्डर है जिसका नाम है CUDA। आपके केस में क्या हो सकता है, ये जो हमारा जिप फोल्डर है, जिप फोल्डर का जो पूरा नाम है उस नाम का फोल्डर क्रिएट हो सकता है और उस फोल्डर में ये CUDA इस नाम का फोल्डर क्रिएट हो सकता है, राइट। तो आपको ध्यान रखना है जो भी फोल्डर एक्सट्रैक्ट होगा उस फोल्डर में आपको ये फोल्डर मिलने चाहिए। कौन से फोल्डर? बिन, इंक्लूड, लिब। इन तीनों फोल्डर को हमें ध्यान रखना है। क्यों, कौन से कौन से फोल्डर को? बिन, इंक्लूड एंड लिब। अब ये फोल्डर किसके? ये है CUDNN के, CUDNN के, ओके। तो अब उसको क्या करूंगा मैं, उसको थोड़ा मैं राइट शिफ्ट करूंगा। राइट साइड में क्या है, राइट साइड में CUDNN के हमारे पास यहाँ पर एक्सट्रैक्टेड फोल्डर्स है और उसी के साथ हमारे लेफ्ट साइड में जो हमने कूड़ा को इंस्टॉल किया था, जो भी आपका वर्जन आपने इंस्टॉल किया था, तो आपको कहाँ पर जाना है उस फोल्डर को फाइंड करने के लिए, मैं फिर से बताना चाहूंगा, सी में जाना है। सी में जाने के बाद प्रोग्राम फाइल्स में जाना है। प्रोग्राम फाइल्स में जाने के बाद आपको आना है nvidia GPU computing toolkit, इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको कूड़ा का फोल्डर मिलेगा, इसके अंदर जाना है। इसके अंदर जाने का जो भी आपने स्पेसिफिक वर्जन इंस्टॉल किया होगा उस वर्जन के फोल्डर को आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर अभी ध्यान रखना है, यहाँ पर कूड़ा में आपका बिन फोल्डर है और CUDNN में भी बिन फोल्डर है। उसी के साथ कूड़ा में इंक्लूड फोल्डर है और CUDNN में भी आपका इंक्लूड फोल्डर है। उसी के साथ कूड़ा में लिब फोल्डर है, मतलब लाइब्रेरी फोल्डर है, और हमारे पास जो CUDNN में भी हमारे पास लिब फोल्डर है, राइट। तो ये तीनों फोल्डर मैच होनी चाहिए। अब इन फ्यूचर में मुझे नहीं पता इसके अलावा और कोई फोर्थ फोल्डर आता है और वो फोल्डर जो CUDNN में अवेलेबल है वही फोल्डर मान लो कूड़ा में भी अवेलेबल है, तो आपको क्या करना है इन केसेस में, अभी आपको क्या करना है, जो भी CUDNN के बिन फोल्डर में जो भी फाइल्स अवेलेबल है, अब यहाँ पर जो भी फाइल्स अवेलेबल है उसका जो एक्सटेंशन है वो है .dll, .dll। तो अभी आपको क्या करना है, ये सारे के सारे फाइल्स आप जो कूड़ा का जो फोल्डर है, कूड़ा का जो बिन फोल्डर है उसमें जाना है। उसमें जाने के बाद अभी फिलहाल यहाँ पर आप देख सकते हो इस फोल्डर में टोटल कितने फाइल्स अवेलेबल है, 41 आइटम्स अवेलेबल है। तो अभी हमें क्या करना है, इस आइटम में ये जो फोल्डर से CUDNN के ये सारे के सारे फाइल्स को हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर उसको मूव करना है। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, उनको मूव कर रहा हूँ CUDNN के बिन फोल्डर से कूड़ा के बिन फोल्डर में। तो यहाँ पर अभी थोड़ा मेरे को टाइम लग रहा है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको एडमिन परमिशन पूछी जाएंगे, तो आपको do this for all current items के लिए क्लिक करना है और उसके बाद कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है।
और यहाँ पर आपको थोड़ा टाइम लगेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे सारे के सारे जो DLL folder थे वो अभी कूड़ा के बिन फोल्डर में चले गए हैं और उनकी साइज अराउंड 1 GB है। तो सबसे पहले यहाँ पर 41 आइटम्स थे और अभी हमारे पास 7 फाइल्स ऐड हो चुके हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 48 आइटम्स अवेलेबल हो चुके हैं, राइट। तो अभी हम फिर से CUDNN के बिन फोल्डर में आ चुके हैं। यहाँ पर अभी कुछ भी फोल्डर अवेलेबल नहीं है, तो अभी हम बैक आते हैं। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे इंक्लूड फोल्डर में। तो अभी हम क्या करेंगे, इंक्लूड फोल्डर में जाएंगे और इंक्लूड फोल्डर में आप अभी देख सकते हो टोटल 9 आइटम्स अवेलेबल है। अब हम क्या करेंगे, ये जो इंक्लूड में जो .h extension वाले फाइल्स है, .h वाले जो टोटल 9 आइटम्स है उनको हम क्या करेंगे, कूड़ा के इंक्लूड इस फोल्डर में जाएंगे और इस फोल्डर में जाने के बाद हम क्या करेंगे, CUDNN के इंक्लूड फोल्डर में जितने भी फोल्डर्स अवेलेबल है वो सारे के सारे फोल्डर हम कूड़ा के इंक्लूड फोल्डर में जाकर हम उनको मूव कर देंगे। तो चलो इनको हम मूव करते हैं। यहाँ पर फिर से हमें यहाँ पर क्या करना है, do this for all current item यहाँ पर सेलेक्ट करना है और एडमिन परमिशन हमें उनको देनी है। तो उसके लिए आपको कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, अब हमारे पास इंक्लूड के भी सारे के सारे .h file हमारे चले गए हैं कूड़ा के इंक्लूड फोल्डर में। तो यहाँ पर आपको CUDNN में अभी बैक आना है और उसके बाद लिब फोल्डर यहाँ पर आप देख सकते हो, इस लिब फोल्डर में आने के बाद आपको x64 ये फोल्डर मिलेगा, इसके अंदर आपको जाना है। इसके अंदर जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास टोटल 14 आइटम्स अवेलेबल है और इस फाइल का जो एक्सटेंशन है वो है .lib। तो ये सारे के सारे फाइल्स हमें अभी क्या करना है, हमें कूड़ा के जो भी कूड़ा में जाने के बाद हमारा जो लिब फोल्डर है, ये जो लिब फोल्डर है इस फोल्डर में जाना है। इस लिब फोल्डर में जाने के बाद आपको सेम फाइल स्ट्रक्चर मिलेगा जो है x64, इसमें आना है। इसके अंदर आने के बाद अभी फिलहाल यहाँ पर 29 आइटम्स अवेलेबल है। तो अभी हम क्या करेंगे, ये 14 आइटम्स को जो CUDNN के lib x64 file में अवेलेबल है, फोल्डर में अवेलेबल है, तो उनको अभी हम क्या करेंगे, उनको हम मूव करेंगे कूड़ा के lib x64 folder में। तो यहाँ पर अभी सेम हमें प्रोसेस को फॉलो करना है। तो यहाँ पर अभी हम कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने जो लिब फाइल्स को भी हमने कूड़ा में मूव कर दिया है। तो अभी हम क्या करेंगे, CUDNN के लिब फोल्डर में आएंगे और उसके बाद कूड़ा में आएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने बिन में से सारे के सारे फाइल्स मूव कर दिए हैं। उसके बाद इंक्लूड में से सारे के सारे फाइल्स मूव कर दिए हैं। उसके बाद जो हमारा लिब फोल्डर था, लिब फोल्डर में x64 में जो भी फाइल्स अवेलेबल थे वो सारे के सारे फाइल्स हमने कूड़ा के सेम फोल्डर में हमने मूव कर दिए है। उसी के साथ यहाँ पर हमें एक टेक्स्ट फाइल मिलेंगी जिसमें लाइसेंस की जानकारी दी गई है। आप चाहो तो उसको मूव कर सकते हो कूड़ा के फोल्डर में या ना कर सकते हो, लेकिन मैं चाहूंगा कि आप उसको भी कर दो। तो आपको क्या करना है, फिर से यहाँ पर जो भी आपका कूड़ा का वर्जन है इस फोल्डर स्ट्रक्चर में आना है, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। और उसके बाद ये जो फाइल है, जो टेक्स्ट फाइल है, इसको आपको मूव कर देना है।
और सेम यहाँ पर आपको एडमिनिस्ट्रेशन परमिशन दे देनी है। अब आप चाहो तो जो आपने एक्सट्रैक्ट किया था cuDNN का जो फोल्डर था, इस फोल्डर को आप डिलीट भी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ। अब यहाँ पर हमने कूड़ा को भी इंस्टॉल कर लिया है और उसके बाद cuDNN इसको भी हमने क्या किया है, कूड़ा के साथ कॉन्फ़िगर कर लिया है। अब आप चाहो तो आपके सिस्टम को रिस्टार्ट कर सकते हो। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपकी सिस्टम एक बार फिर से रिस्टार्ट कर लीजिए ताकि इन फ्यूचर में आपको कोई भी दिक्कत ना आए। जैसे आप सिस्टम को रिस्टार्ट कर लेते हो उसके बाद आपको क्या करना है, आपको चेक करना है, आपको चेक करना है कूड़ा एनवायरनमेंट वेरिएबल आपके विंडोज सिस्टम में सही तरीके से सेटअप हो चुका है कि नहीं हुआ है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, विंडोज प्लस are button को प्रेस करना है। तो यहाँ पर हमारा रन पॉपअप ओपन हो जाएगा और इसमें आपको टाइप करना है कंट्रोल कंट्रोल, उसके बाद आपको लिखना है sys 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 dm, उसके बाद आपको लिखना है डॉट और उसके बाद आपको लिखना है cpl और उसके बाद आपको ओके बटन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपका सिस्टम प्रॉपर्टीज ओपन हो जाएंगी। यहाँ पर अभी आपको क्या करना है, एडवांस में जाना है। एडवांस में जाने के बाद यहाँ पर आपको एनवायरनमेंट वेरिएबल्स के ऊपर क्लिक करना है। एनवायरनमेंट वेरिएबल के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जस्ट चेक करना है। क्या करना है आपको, यहाँ पर जस्ट आपको चेक करना है सिस्टम वेरिएबल्स में आपको यहाँ पर चेक करना है कि कूड़ा अंडरस्कोर पाथ ये वेरिएबल अवेलेबल है कि नहीं है। और उसके बाद यहाँ पर आपको ये भी चेक करना है कि ये जो वेरिएबल में जो पाथ अवेलेबल है वो सेम पाथ हमारे जो फोल्डर स्ट्रक्चर है जहां पर हमारा कूड़ा इंस्टॉल हो चुका है, ये सेम पाथ और ये जो वेरिएबल का पाथ है ये दोनों सेम है कि नहीं है, आपको एक क्रॉस चेक करना है। और उसी के साथ आपका जो कूड़ा अंडरस्कोर पाथ V11 जो भी आपका वर्जन होगा उसका जो पाथ है वो दोनों सेम है कि नहीं है, ये एक बार आपको चेक करना है। नहीं सेम है तो आपको क्या करना है, उसको एडिट करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, एडिट it button के ऊपर क्लिक करना है। तो सबसे पहले इसको सेलेक्ट करो, उसके बाद एडिट बटन के ऊपर क्लिक करो और उसके बाद यहाँ पर आपका जो वेरिएबल है वो कूड़ा अंडरस्कोर पाथ ही होना चाहिए और ये जो फाइल पाथ है वो भी सेम होना चाहिए। मान लो यहाँ पर ये दोनों नहीं है तो आपको क्या करना है, आपको एक न्यू वेरिएबल क्रिएट करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको न्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा जो यहाँ पर cu underscore path है ना, ये सेम यहाँ पर नाम देना पड़ेगा। और उसके बाद जहां पर आपका जो ये कूड़ा आपने इंस्टॉल किया वो यहाँ पर फाइल को कॉपी, इस पाथ को कॉपी करना पड़ेगा और इसको कॉपी करने के बाद यहाँ पर आपको वेरिएबल वैल्यू में डालना पड़ेगा और उसके बाद आपको ओके बटन के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। बट ये आपको करने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि जब भी आप कूड़ा को इंस्टॉल कर लेते हो तो ये ऑटोमेटिकली ये पाथ उसमें डाल देता है, राइट। तो मैंने आपको रेयर केसेस में होता है कभी कभी, तो उसके लिए आपको मैंने वो भी बता दिया कि आप किस तरीके से वेरिएबल पाथ ऐड कर सकते हो। तो चलो यहाँ पर अभी हमने कुछ चेंजेस नहीं किए तो हम ओके के ऊपर क्लिक नहीं करेंगे, तो हम इसको क्लोज करेंगे और इसको भी हमने क्लोज कर देंगे। जस्ट हमें वेरीफाई करना था कि भाई पाथ अवेलेबल है कि नहीं है।
तो इस तरीके से हमने कूड़ा को भी इंस्टॉल कर लिया है और cuDNN को भी हमने सही तरीके से कॉन्फ़िगर कर लिया है। तो अब तक तो हमने देख लिया कि हम किस तरीके से CUDA Toolkit को इंस्टॉल करेंगे और उसी के साथ हमने ये भी देखा कि cuDNN को हम किस तरीके से कॉन्फ़िगर करेंगे हमारे CUDA Toolkit के साथ। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, जब भी आप कूड़ा का इस्तेमाल करेंगे और cuDNN का इस्तेमाल करेंगे तो जो आपको रिक्वायर्ड वर्जन है वही वर्जन को आपको क्या करना है, आपको इंस्टॉल करना है। और उसके बाद आपको ध्यान रखना है, जब भी अभी आप PyTorch का इस्तेमाल करेंगे और PyTorch को आपको इंस्टॉल करना है तो PyTorch की डिपेंडेंसी रहेंगी कूड़ा के साथ और उसी के साथ cuDNN की भी डिपेंडेंसी रहेंगी कूड़ा के साथ। तो इन दोनों का वर्जन आपको देख के ही आपको PyTorch को इंस्टॉल करना है। और जब आप PyTorch को इंस्टॉल करेंगे तो उसी के साथ आपको टॉर्च विजन को भी इंस्टॉल करना है। तो टॉर्च विजन का भी जो वर्जन है वो CUDA, cuDNN and PyTorch के साथ कैलिब्रेट होना चाहिए। तो चलो अभी सबसे पहले हम देखते हैं कि भाई हमें PyTorch को इंस्टॉल करना है तो PyTorch हम कहाँ से इंस्टॉल करेंगे। तो PyTorch को आपको इंस्टॉल करना है तो आपको यहाँ पर एक वेबसाइट की लिंक मिल जाएंगी, आपको जस्ट गूगल में सर्च करना है PyTorch और उसके बाद आपको इस तरह का कुछ इंटरफेस मिलेगा गूगल के ऊपर। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है वेबसाइट की जो लिंक है वो है https://pytorch.org। इसके आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएंगे। तो जैसे कि आप इस साइट के ऊपर आते हो तो उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। उसके बाद आप क्या करोगे, यहाँ पर आपको इस तरह का एक इंटरफेस मिलेगा। तो यहाँ पर आपको पूछा जाएगा कि भाई आपको PyTorch का जो बिल्ड वर्जन कौन सा चाहिए। जैसे यहाँ पर स्टेबल है, प्रीव्यू है और LTS है, राइट। तो बेसिकली हम क्या करेंगे, स्टेबल के ऊपर ही रहेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑपरेटिंग सिस्टम सेलेक्ट करना है। तो जैसे कि यहाँ पर लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, मैक है, तो ऑटोमेटिकली ये क्या करता है, जो भी आपकी ऑपरेटिंग सिस्टम होंगी उसको ऑटोमेटिकली सेलेक्ट कर लेता है। तो हमारे केस में यहाँ पर विंडोज ऑलरेडी सेलेक्ट है, नहीं होंगी तो आपको सेलेक्ट करना है। नेक्स्ट यहाँ पर ध्यान रखना कि भाई हमें पैकेजेस कौन सा चाहिए, कौन सा पैकेज का इस्तेमाल करके हमें टॉर्च और PyTorch को, PyTorch एंड टॉर्च को इंस्टॉल करना है। तो बेसिकली अभी हम क्या करेंगे, हम एक खुद अपना एनवायरनमेंट क्रिएट करेंगे। तो एनवायरनमेंट के लिए हम वर्चुअल ENV और हम कोंडा का इस्तेमाल करते हैं। तो बेसिकली हम मैक्सिमम तौर पे जो भी हम सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का काम करते हैं तो उसमें हम कोंडा का इस्तेमाल करते हैं। तो इसलिए आपको कोंडा का इस्तेमाल करना है, पिप का इस्तेमाल नहीं करना है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको पूछा जाएगा लैंग्वेज, आपको कौन सी लैंग्वेज का इस्तेमाल करना है। ऑब्वियसली हम पाइथन का इस्तेमाल करेंगे, हालांकि आप जावा एंड C++ के साथ भी PyTorch को इंस्टॉल कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पर हमें पूछा गया है कि भाई आपको कंप्यूट प्लेटफॉर्म, तो यहाँ पर आपको PyTorch का इस्तेमाल करना है। ऑब्वियसली आप मैक्सिमम तौर पे CPU का इस्तेमाल करेंगे और जो अभी हम वीडियो बना रहे हैं वो स्पेसिफिकली हम इसलिए बना रहे हैं कि हम PyTorch को इसलिए इंस्टॉल कर रहे हैं कि हमारा PyTorch GPU का इस्तेमाल करके जो भी हमारे डीप लर्निंग की मॉडल की ट्रेनिंग है, इन्फरेंस है, वो फास्ट में हो जाए। हालांकि आप PyTorch को CPU के साथ इंस्टॉल करना चाहते हो तो यहाँ पर CPU के ऊपर आप क्लिक करना है, राइट। और आप GPU के लिए इस्तेमाल करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल रहे हैं, एक CUDA 10.2 और दूसरा है CUDA 11.1। तो ये वर्जन है, इस वर्जन के हिसाब से आपको टॉर्च को इंस्टॉल करना है।
राइट। तो जैसे कि हमने पहले आपको बता दिया कि भाई हमने कूड़ा 11.1 को इंस्टॉल किया है, उसके बाद cuDNN में हमने 8.1.1 को इंस्टॉल किया, राइट। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, हमें जस्ट कूड़ा 11.1 को सेलेक्ट करना है। तो जैसे आप ये जो स्टेप्स, इस स्टेप्स को फॉलो करते हो तो यहाँ पर आपको एक कमांड मिलती है, ध्यान रखना यहाँ पर आपको एक कमांड मिलेंगी, यही कमांड का आपको इस्तेमाल करना है। और ये कमांड आपको एनाकोंडा प्रॉम्प्ट में जाना है, जो भी आपका एनवायरनमेंट रहेगा उसमें जाना है, और उसके बाद ये कमांड आपको एज it is आपको वहाँ पर पेस्ट करना है। तो ये क्या करेगा, तो यहाँ पर सबसे पहले बताया है कोंडा, तो ऑब्वियसली हम कोंडा का इस्तेमाल करने वाले हैं। नेक्स्ट हम इंस्टॉल करेंगे, किसको इंस्टॉल करेंगे, हम इंस्टॉल करेंगे PyTorch को, और उसके बाद हम दूसरा पैकेज इंस्टॉल करेंगे टॉर्च विजन को, उसके बाद यहाँ पर है टॉर्च ऑडियो को, और उसके बाद ये CUDA Toolkit. बेसिकली क्या होता है, जब भी हम टॉर्च और टॉर्च विजन को हम इंस्टॉल करते हैं तो ये ऑटोमेटिकली क्या करता है, खुद के लिए वो CUDA Toolkit को भी इंस्टॉल कर लेता है। तो यहाँ पर CUDA Toolkit का जो वर्जन है वो 11.1 है, और उसके बाद -c PyTorch c conda -forge। तो इस कमांड का इस्तेमाल करके आप easily PyTorch, torch vision and torch audio को इंस्टॉल करेंगे विथ GPU compatibility के साथ। ओके, तो ये अभी हमने कमांड यहाँ से तो हमने प्राप्त कर लिए, लेकिन अब यहाँ पर आपके दिमाग में ये सवाल होगा कि भाई हमारा जो कूड़ा वर्जन है वो 10.2 नहीं है, 10.1 है या 11.4 है, या कोई भी यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं कूड़ा 10.2 और कूड़ा 11.1, इसके अलावा आपका कोई भी कूड़ा का वर्जन होगा और इसी के साथ cuDNN का भी वर्जन अलग होगा। तो उस सिचुएशन में आपको कौन सा वर्जन PyTorch का और कौन सी कमांड का इस्तेमाल करना है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, इसी साइट के ऊपर आपको नीचे यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है प्रीवियस वर्जन ऑफ PyTorch, तो जस्ट इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो आप एक नए वेबसाइट, एक नए पेज के ऊपर आप आ जाओगे और यहाँ पर आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको अलग अलग PyTorch के वर्जन मिलेंगे जो डिफरेंट डिफरेंट CUDA and cuDNN के साथ कंपेटेबल रहेंगे। जैसे कि यहाँ पर अभी लेटेस्ट वर्जन है PyTorch का वो है 1.8.0, राइट। तो ये CUDA environment के साथ आपको इंस्टॉल करना है, तो आपको जस्ट ये कमांड दी गई है, इस कमांड का इस्तेमाल करो। आप CUDA का जो लेटेस्ट पैकेज है 8.1.8.0 एंड टॉर्च का 0.9.0, राइट। और यहाँ पर टॉर्च ऑडियो का भी 0.8.0 ये आपको वर्जन मिल जाएगा। अब एक आपको जस्ट हिंट बताता हूँ, जब भी आप PyTorch को इंस्टॉल करते हो, PyTorch को आप इंस्टॉल करते हो तो ऑटोमेटिकली टॉर्च विजन को भी इंस्टॉल कर लेता है। और यहाँ पर एक वर्जन का आपको बताना चाहूँगा, जब भी आप 1.8 यहाँ पर रहेगा या 1.7 रहेगा या 1.5 रहेगा, तो जो सेकंड डिजिट है ना, सेकंड डिजिट डॉट के बाद उससे एक डिजिट ज़्यादा ही रहता है टॉर्च विजन का वर्जन। क्या रहता है, जो भी ये सेकंड डिजिट है, ये जो सेकंड डिजिट रहता है टॉर्च विजन का वर्जन का, उससे एक डिजिट ज़्यादा रहता है टॉर्च विजन का, और फर्स्ट जो डिजिट रहता है इसका टॉर्च विजन का वो 0 ही रहेगा बेसिकली, और यहाँ पर रहेगा 1 डिजिट ज़्यादा, जैसे कि 8 यहाँ पर है तो यहाँ पर रहेगा 9, यहाँ पर 7 है तो यहाँ पर रहेगा 8, राइट। तो इस तरीके से टॉर्च विजन का जो वर्जन है वो डायरेक्ट रिलेशन है PyTorch version के साथ, राइट। और बाद में तो यहाँ पर मैक्सिमम तौर पे 0 ही रहता है। तो ये था वर्जन का, आपको मैंने हिंट भी दे दिया है। बट अभी आप जानना चाहते हो कि भाई हमारे लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है और विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो उसके लिए कौन सी कौन सी कमांड रहेंगे। तो बेसिकली दोनों के लिए सेम कमांड रहते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो। बट हमें यहाँ पर यही चेक करना था कि कूड़ा का 10.2 वर्जन है तो हमें ये कमांड का इस्तेमाल करना पड़ेगा। कूड़ा का आपका 11.1 है तो आपको ये कमांड का इस्तेमाल करना पड़ेगा। आपके पास सिर्फ और सिर्फ CPU है तो आपको ये कमांड का इस्तेमाल करना है, राइट। नेक्स्ट यहाँ पर ये व्हील है, जैसे कि यहाँ पर ये ऑप्शन अलग है, जैसे हमने यहाँ पर कोंडा का इस्तेमाल किया था, बट आपको पिप के साथ इस्तेमाल करना तो पिप के लिए ये कमांड है, राइट। और उसी के साथ यहाँ पर आपको ये अलग अलग ऑप्शन दिए गए पिप के साथ आपको, जब आपके पास कोंडा एनवायरनमेंट नहीं होगा तो, राइट। नेक्स्ट यहाँ पर आपको 1.7.1 वर्जन आपको चाहिए PyTorch का, तो आपको ये कमांड का इस्तेमाल करो। और उसके बाद आपको मान लो कूड़ा 9.2 है तो आपको ये कमांड का इस्तेमाल करना है। आपके पास कूड़ा 10.1 है तो आपको ये कमांड का इस्तेमाल करना है। कूड़ा 10.2 है तो आपको ये इस्तेमाल करना है। कूड़ा 11.0 है तो आपको ये इस्तेमाल करना है। तो अलग अलग वर्जन के लिए आपको यहाँ पर अलग अलग कमांड्स मिलेंगे, तो चिंता करने की जरूरत नहीं है। जितना आप नीचे आओगे तो आपको ओल्डेस्ट वर्जन मिलेगा PyTorch का। यहाँ पर आप देख सकते हो PyTorch का जो वर्जन है वो है आपको 0.1.6, ये भी वर्जन आपको मिलेगा। ऊपर आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए डिफरेंट डिफरेंट वर्जन मिलेंगे, तो आपके हिसाब से आप ले सकते हो, राइट। तो I hope आपको समझ में आ गया कि भाई कूड़ा का वर्जन कौन सा है, उसके साथ ही हमें उसको देख के हमें क्या करना है, PyTorch को इंस्टॉल करना है, राइट। तो यहाँ से हमने अभी कमांड तो प्राप्त कर लिया कि भाई इस कमांड का इस्तेमाल करके हम PyTorch and torch vision and torch audio को इंस्टॉल करेंगे विथ कूड़ा कंपैटिबिलिटी के साथ। बस ये कमांड आपको कहाँ पर अभी यूज करना है। इस कमांड का इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले आपके सिस्टम में Anaconda Navigator इंस्टॉल होना चाहिए। मान लो आपके सिस्टम में Anaconda Navigator इंस्टॉल नहीं है तो आप इस कमांड का इस्तेमाल नहीं कर पाओगे, तो आपको जस्ट ये पिप कमांड का इस्तेमाल करना पड़ेगा जो मैंने आपको पहले बता दिया है, ये पिप कमांड का इस्तेमाल, राइट। तो उस वक्त आप GPU का इस्तेमाल नहीं कर पाओगे, राइट। तो चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। एनाकोंडा को किस तरीके से इंस्टॉल करते हैं इसके लिए ऊपर हमने स्पेशल ट्यूटोरियल बनाया है, आप I card में जाकर या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसके लिंक मिल जाएंगे। तो ऑब्वियसली अभी मेरे सिस्टम में एनाकोंडा इंस्टॉल है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, या आपके सिस्टम में भी एनाकोंडा इंस्टॉल होगा तो आपको क्या करना है, जस्ट स्टार्ट बटन में जाना है। स्टार्ट बटन में जाने के बाद आपको ये एनाकोंडा ये फोल्डर आपको मिल जाएगा, एनाकोंडा 3 864 बिट, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एनाकोंडा प्रॉम्प्ट, यहाँ पर देख रहे हो आप एनाकोंडा प्रॉम्प्ट एनाकोंडा 3, इसको ओपन करना है। इसको ओपन करने के बाद यहाँ पर आपका एनाकोंडा जो बेस एनवायरनमेंट है वो यहाँ पर एक्टिवेट हो जाएगा। हो सकता है आपके सिस्टम में थोड़ा टाइम लग सकता है इसको ओपन होने के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास बेस एनवायरनमेंट अवेलेबल है। अब हम क्या करेंगे, हमारा खुद का एक नया एनवायरनमेंट क्रिएट करेंगे जिसमें हम क्या करेंगे, हम PyTorch को इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ पर अभी आपको नया एनवायरनमेंट क्रिएट करने के लिए आपको लिखना है कोंडा, क्योंकि हम कोंडा का एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको लिखना है कोंडा। उसके बाद हम क्या करें, हम क्रिएट कर रहे हैं तो हम यहाँ पर लिखेंगे क्रिएट। नेक्स्ट हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें एक नेम देना है हमारे एनवायरनमेंट को, तो यहाँ पर हम ले रहे हैं -n। उसके बाद जो भी आपका एनवायरनमेंट क्रिएट करना है वो आप यहाँ पर नाम दे सकते हो, नाम कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पर जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं यहाँ पर ले रहा हूँ CUDA underscore PyTorch, आप कोई भी नाम दे सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर लिखना है पाइथन। उसके बाद आपको यहाँ पर लिखना है पाइथन का वर्जन, आपको थोड़ा ध्यान रखना है। मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि जब भी आप कोई भी नया पैकेज इंस्टॉल करने की कोशिश करते हो तो पाइथन का जो वर्जन रहेगा वो आपका बेसिकली पुराना वर्जन होना चाहिए, लेटेस्ट वर्जन मत लो आप, क्योंकि जब भी कोई नए नए पैकेज आते हैं तो उसके साथ जो उसकी डिपेंडेंसी रहती है, जो डिफरेंट डिफरेंट पैकेज रहते हैं, वो पैकेज अपडेट होने के लिए टाइम लगता है। तो जो स्टेबल वर्जन रहता है वही स्टेबल वर्जन आप लिया करो। तो जैसे कि अभी जो मेन स्टेबल वर्जन है पाइथन का वो है 3.6, तो यहाँ पर मैं ले रहा हूँ 3.6। तो इस कमांड का इस्तेमाल करके आप क्या करेंगे, आप एक फ्रेश एनवायरनमेंट क्रिएट करेंगे कोंडा का, राइट। तो चलो एंटर बटन को प्रेस करते हैं। तो यहाँ पर आपको एक परमिशन पूछी जाएंगे कि भाई आपको ये डिफरेंट डिफरेंट पैकेज इंस्टॉल करने हैं, यहाँ पर पैकेजेस के नाम दिए जाएंगे, राइट। और ये पैकेज आपको इंस्टॉल करने हैं तो आपको क्या करना है, नीचे आना है और यहाँ पर प्रोसीड में यहाँ पर Y लिखा है, Y मतलब येस होता है, N मतलब नो होता है। तो ऑब्वियसली हमें ये पैकेज इंस्टॉल करना है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, Y की को प्रेस करेंगे और उसके बाद आपको एंटर बटन प्रेस करना है। तो यहाँ पर अभी कुछ जो टूल्स है वो इंस्टॉल होंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो, पहले तो डाउनलोड हो जाएंगे, उसके बाद वो इंस्टॉल होंगे और इंस्टॉल होने के बाद आपका जो एनवायरनमेंट है वो एनवायरनमेंट क्रिएट हो जाएगा। तो यहाँ पर अभी हमारा एनवायरनमेंट क्रिएट हो चुका है और आपको पता नहीं कि भाई आपका एनवायरनमेंट किस तरीके से एक्टिव करना है जो आपने क्रिएट किया था। तो यहाँ पर आपको एक कमांड में मिल जाते हैं, तो to activate this environment use below command. तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये कमांड आपको इस्तेमाल करना है और इसके हिसाब से आप एक्टिवेट कर सकते हो आपके एनवायरनमेंट को। और उसके बाद मान लो आपको जो आपका एनवायरनमेंट है उसको डीएक्टिवेट करना है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, ये कमांड का इस्तेमाल करना है। जस्ट आपको लिखना है कोंडा डीएक्टिवेट। तो चलो यहाँ पर अभी हम क्या करेंगे, हमारे एनवायरनमेंट को हम एक्टिवेट करेंगे। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा कोंडा एक्टिवेट और उसके बाद जो भी आपका एनवायरनमेंट है जो आपने क्रिएट किया था वो आपको नाम देना है। तो यहाँ पर मैं ले रहा हूँ CUDA underscore PyTorch, right. तो चलो एंटर बटन को हिट करते हैं और उसके बाद हमारा एनवायरनमेंट को हम एक्टिवेट कर लेते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा बेस एनवायरनमेंट था, अभी हमने CUDA underscore PyTorch इस एनवायरनमेंट को एक्टिवेट कर लिया है। तो अभी आपको देखना है कि भाई इस एनवायरनमेंट में हमारे पास कितने डिफरेंट डिफरेंट पैकेज इंस्टॉल है। तो उसके लिए आपको लिखना है जस्ट पिप और उसके बाद आपको लिखना है लिस्ट। इससे क्या होगा कि भाई जो भी पिप कमांड का इस्तेमाल करके जो पैकेज इंस्टॉल होते हैं उनकी हमारे पास यहाँ पर लिस्ट मिल जाएंगे। बेसिकली इसका मतलब ये होता है कि पाइथन की जो भी लाइब्रेरीज है वो लाइब्रेरीज आपको यहाँ पर उनके नाम मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे इस एनवायरनमेंट में टोटल 5 पैकेज अवेलेबल है, राइट। तो अभी हमें क्या करना है, अभी हमें PyTorch को इंस्टॉल करना है। तो हमारे पास जो कमांड थी जो हमने यहाँ पर प्राप्त की थी हमारी कमांड अकॉर्डिंग टू हमारे सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन के साथ, तो इस कमांड को आपको कॉपी करना है। और कॉपी करने से पहले मैं आपको एक बार फिर से बताना चाहूँगा कि यहाँ पर एक नोट दी गई है, इस नोट को आपको पढ़ना है। तो यहाँ पर बोल दिया गया कि भाई conda forge channel is required toolkit 11.1, ये टूल किट होनी चाहिए, राइट, तभी आप इस कमांड का सही तरीके से इस्तेमाल कर पाओगे। तो चलो ऑलरेडी हमने CUDA toolkit 11.1.0 इसको हमने इंस्टॉल कर लिया है, तो हमें अभी कोई दिक्कत नहीं आएंगी। तो इस कमांड को मैं कॉपी करूंगा और कॉपी करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पर हम पेस्ट करेंगे और उसके बाद जैसे आप एंटर बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ पर PyTorch, torch vision, torch audio and CUDA toolkit, ये सारे के सारे चार पैकेज यहाँ पर पहले डाउनलोड होंगे और उसके बाद ये इंस्टॉल हो जाएंगे। अब आपको मैं फिर से एक नोट देना चाहूँगा कि आपको ये पैकेज इंस्टॉल करना है तो आपके पास इंटरनेट जो डेटा है आपके पास अराउंड 2 GB होना चाहिए। मान लो आपके पास 2 GB data available नहीं है तो आप ये कमांड का इस्तेमाल ना करो, क्योंकि ये सॉफ्टवेयर जो बेसिकली PyTorch है वो बहुत बड़ा हैवी पैकेज है और उसको इंस्टॉल होने के लिए आपको डेटा ज़्यादा लगेगा। ये आपको प्रिकॉशन लेने है और ये प्रिकॉशन लेने के बाद ही आपको ये एंटर बटन को प्रेस करना है। या आपके पास लिमिटेड टाइम होगा तो वो भी आपको ये कमांड को अभी फॉलो नहीं करना है, इसको थोड़ा टाइम लगेगा। तो चलो एंटर बटन को हिट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो पैकेज का मेटा डेटा है वो अभी कलेक्ट हो रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे मेटा डेटा कलेक्ट हो जाता है उसके बाद आपको यहाँ पर परमिशन पूछी जाती है कि भाई आपको जो भी पैकेजेस है वो इंस्टॉल करना है तो आपको वाई बटन को प्रेस करना है, नहीं इंस्टॉल करना है तो आपको एन बटन को प्रेस करना है। तो यहाँ पर आपको मैं बताना चाहूँगा कि जब भी आप कोई भी कमांड का इस्तेमाल करते हो और कमांड का इस्तेमाल करने के बाद वो कमांड किस तरीके से एग्जीक्यूट होंगी, कौन सा पैकेज इंस्टॉल होने वाला है, डाउनलोड होने वाला है, उसकी इंफॉर्मेशन हमें सबसे ऊपर यहाँ पर मिल जाती है, राइट। ये आपको टेबल मिल जाएगा। तो जैसे कि यहाँ पर आपको बता दिया गया है कि भाई आपको the following packages will be download, right. तो यहाँ पर आपको फिर से आपको बताना चाहूँगा अलग अलग यहाँ पर पैकेज इंस्टॉल होने वाले हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो ढेर सारे पैकेजेस है, अराउंड मोर देन 20 पैकेजेस है। तो फिर से आपको बताना चाहूँगा ये जो पैकेजेस है वो जीबी में रहने वाले, तो आपको डेटा ज़्यादा लगेगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर जो सबसे बड़ा पैकेज है वो है CUDA Toolkit 11.1.1, उसकी जो साइज़ है वो है 1.20 GB, right. तो यहाँ पर आप देखें तो डेटा ज़्यादा लगेगा। उसी के साथ आप नीचे आते हो और नीचे आते हो और नीचे आते हो, यहाँ पर आपको दूसरा एक बड़ा पैकेज मिलेगा जो है MKL। और उसके बाद आप थोड़ा नीचे आओगे, नेक्स्ट यहाँ पर आप देखोगे जो हमारे पास सबसे बड़ा पैकेज है वो है PyTorch 1.9.0, राइट। तो ये जो पैकेज का जो साइज़ है वो है 1.59 GB। तो अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पर टोटल कैलकुलेशन करके आपको मिल चुका है कि भाई डेटा कितना कंज्यूम होने वाला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 3.0.2 GB यहाँ पर डेटा कंज्यूम होने वाला है। आप आपका मोबाइल नेटवर्क का इस्तेमाल करने वाले तो ऑब्वियसली आपको बड़ा पैकेज डालना पड़ेगा, तभी आप इस पैकेजेस को डाउनलोड कर सकते हो, राइट। तो चलो आपको ध्यान रखना है, आपके पास टोटल 3.2 GB कम से कम आपको डेटा होना चाहिए आपके पास। मैं तो बोलूँगा 3.5 GB होना चाहिए आपके पास, तभी आप इस कमांड को इस्तेमाल करो, ओके। ये पैकेज डाउनलोड होने के लिए आपको थोड़ा टाइम भी लगने वाला है, it's depend on your internet connection speed, right. तो मेरे पास 100 MB पर सेकंड की स्पीड है, तो उसकी वजह से मुझे जस्ट 2-3 मिनट के अंदर ये पैकेजेस डाउनलोड हो जाएंगे, लेकिन आपके केस में आपको टाइम ज़्यादा लग सकता है। तो चलो यहाँ पर हम वाई बटन को प्रेस करते हैं और उसके बाद हम क्या करते हैं, अभी हम इंतजार करते हैं मल्टीपल पैकेजेस को डाउनलोड होने के लिए।
तो यहाँ पर मुझे PyTorch and torch vision को डाउनलोड करने के लिए एंड इंस्टॉल करने के लिए टोटल मुझे 30 मिनट्स लगे। बेसिकली मुझे डाउनलोड करने के लिए लेस देन 10 मिनट्स लगे थे टोटल 3.2 GB data को डाउनलोड करने के लिए। बट यहाँ पर मेरे जो सिस्टम थी वो स्लो थी, उसकी वजह से मुझे उसको इंस्टॉल होने के लिए आप अप्रोक्सीमेटली पकड़ सकते हो मुझे 20 मिनट्स लगे। बट यहाँ पर जो टाइम है वो आपके सिस्टम के हिसाब से आपको डिपेंड करेगा और ये वेरी करेगा। आपकी इंटरनेट स्पीड स्लो होंगी और उसी के साथ आपकी सिस्टम भी नॉर्मल होंगी तो आपको मे बी 1 घंटा भी लग सकता है, 2 घंटे भी लग सकते हैं या 3 घंटे भी लग सकते हैं इस प्रोसेस को कंप्लीट होने के लिए। तो जस्ट आपको पेशेंस रखना है और आपको जस्ट वेट करना है, राइट। तो यहाँ पर अभी हमारे पास कूड़ा तो डाउनलोड हो चुका है, इंस्टॉल भी हो चुका है। अब हमें उसको टेस्ट करना है। क्या करना है? अब हमें उसको टेस्ट करना है। तो हम उसको किस तरीके से टेस्ट करेंगे और उसी के साथ हमारा मेन फोकस क्या है कि हमारा जो PyTorch है वो हमारे कूड़ा वर्जन को एक्सेप्ट कर रहा है, उसको यूज कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, उसी के साथ हमारा GPU को सही तरीके से एक्सेस कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, ये हमें मेनली चेक करना है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है जिस एनवायरनमेंट में आपने PyTorch को इंस्टॉल किया है तो वही एनवायरनमेंट में आपको रहना है, राइट। तो अभी आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर लिखना है पाइथन। पाइथन लिखने के बाद यहाँ पर आप देखें तो हमारे पाइथन का वर्जन है 3.6.13। अब हमें क्या करना है, हमें इंपोर्ट करना है PyTorch को। तो PyTorch को इंपोर्ट करने के लिए आपको लिखना पड़ता है इंपोर्ट, उसके बाद टॉर्च। PyTorch लिखने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर अभी हमारा टॉर्च इंपोर्ट हो रहा है। इंपोर्ट होने के लिए भी थोड़ा इसको टाइम लगेगा। As compare to TensorFlow and Keras, PyTorch ये थोड़ा हेवी पैकेज है, आप उसकी साइज से भी अंदाजा लगा सकते हो। TensorFlow की जो साइज है वो है अराउंड 400 या 500 MB के बीच में है, लेकिन PyTorch की जो साइज है वो है 1.6 GB, right. तो यहाँ पर अभी हमारा टॉर्च भी इंपोर्ट हो चुका है। अब सबसे पहले हम देखेंगे कि भाई इसका वर्जन क्या है। तो वर्जन देखने के लिए आपको लिखना है टॉर्च डॉट अंडरस्कोर अंडरस्कोर और version as simple, sorry version, उसके बाद आपको अंडरस्कोर अंडरस्कोर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास टॉर्च का जो वर्जन है वो है 1.9.0। इसी के साथ आप टॉर्च विजन का भी वर्जन देख सकते हो। तो उसको लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको इंपोर्ट करना पड़ेगा टॉर्च विजन, राइट। और उसके बाद आपको क्या करना है, आपको लिखना है torch vision dot underscore underscore version underscore underscore. तो यहाँ पर आप देख सकते हो टॉर्च वर्जन का जो वर्जन है वो है 10.10। जैसे कि मैंने आपको पहले बता दिया कि भाई यहाँ पर जो सेकंड प्लेस में जो वैल्यू रहती है, जैसे 1.9, ये जो सेकंड प्लेस की वैल्यू है उससे एक वैल्यू ज़्यादा रहती है टॉर्च विजन का वर्जन जो सेकंड प्लेस पे। तो देख सकते हो यहाँ पर 9 है, तो यहाँ पर 10 आ चुके हैं। ऑब्वियसली ये first digit and last digit वो 0 ही रहता है। ओके, तो इस तरीके से अभी हमने टॉर्च वर्जन हमें चेक कर लिया। अब तो हमें मेन चेक करना है कि भाई हमारा कूड़ा का वर्जन क्या है, उसी के साथ GPU कितना इस्तेमाल कर रहा है, नहीं कर रहा है, ये हमें चेक करना है। तो उसके लिए कुछ कमांड्स है, उस कमांड को भी मैं आपको बताऊंगा। तो अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले अभी हम चेक करेंगे कि हमारे सिस्टम में कूड़ा अवेलेबल है कि नहीं है और हमारा PyTorch उसको एक्सेस कर पाता है कि नहीं कर पाता है। तो उसके लिए आपको लिखना है टॉर्च डॉट लिखना है कूड़ा डॉट, इसके बाद लिखना है आपको is underscore, जैसे हम TensorFlow में लिखते हैं is GPU available, तो यहाँ पर आपको जस्ट लिखना है torch dot cuda dot is, उसके बाद आपको लिखना है अवेलेबल, राइट। उसके बाद आपको ब्रैकेट कंप्लीट करना है और उसके बाद आपको एंटर बटन प्रेस करना है। बट यहाँ पर मेरे स्पेलिंग मिस्टेक हो चुके हैं, अवेलेबल। ओके, तो चलो एंटर बटन को प्रेस करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा PyTorch CUDA को एक्सेस नहीं कर पा रहा है। क्यों नहीं कर पा रहा है, यहाँ पर आपको बताना चाहूंगा, मेरे सिस्टम में एनवीडिया का GPU card नहीं है। जस्ट मैंने फोर्सफुली फॉर डेमोन्स्ट्रेशन पर्पस के लिए आपको CUDA को इंस्टॉल करके दिखाया था, तो इसकी वजह से मेरे सिस्टम में यहाँ पर मुझे आउटपुट मिला है फॉल्स। लेकिन आपके सिस्टम में एनवीडिया का GPU है तो आपको वैल्यू मिलनी चाहिए ट्रू। क्या मिलनी चाहिए? ट्रू। आपने जो भी प्रोसेस है वो सही तरीके से फॉलो की होंगी तो CUDA का वर्जन, cuDNN का वर्जन और PyTorch का वर्जन आपने सही तरीके से कैलिब्रेट करके इंस्टॉल किया होगा तो आपको यहाँ पर वैल्यू ट्रू मिलनी ही चाहिए। नहीं मिली तो आपको इस वीडियो को सही तरीके से फिर से देखना पड़ेगा। नेक्स्ट अभी हम चेक करेंगे, मान लो आपको यहाँ पर ट्रू वैल्यू आते हैं तो आपको चेक करना है कि भाई आपके PyTorch ने कौन सा GPU access किया है। जैसे कि आपके सिस्टम में मल्टीपल GPUs होंगे तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको लिखना है torch dot CUDA, उसके बाद आपको लिखना है डॉट, उसके बाद लिखना है आप लोग करंट, और हमें डिवाइस चेक करना है तो हम यहाँ पे लिखेंगे डिवाइस, राइट। उसके बाद ब्रैकेट कंप्लीट। तो यहाँ पर अभी हमें एरर मिला है। एरर क्या बोल रहा है, run time error, found no NVIDIA driver on your system, please check that you have NVIDIA GPU and install a driver from इस पर्टिकुलर वेबसाइट से, राइट। तो ऑब्वियसली मैंने आपको पहले ही बोल दिया कि भाई मेरे सिस्टम में NVIDIA का GPU नहीं है, राइट। तो उसकी वजह से हमें ये एरर मिल चुका है। लेकिन आपके केस में क्या वैल्यू मिलेंगी, आपके केस में वैल्यू मिलेंगी 0। मान लो आपके सिस्टम में GPU 1 होगा तो आपके सिस्टम में वैल्यू 1 भी मिल सकते हैं। मान लो आपके पास 2 GPU है तो आपका PyTorch ने GPU 2 use किया होगा तो वहां पर आपकी वैल्यू मिलेंगी 1, राइट। या आपके सिस्टम में 3 GPU होंगे और मान लो तीसरा GPU इस्तेमाल करूंगा तो यहाँ पर आपको मिलेंगी 2। बेसिकली GPU जो आपके सिस्टम में रहते हैं मल्टीपल GPU रहते हैं तो उसकी वैल्यू स्टार्ट फ्रॉम होती है, मतलब उसका इंडेक्सिंग आप बोल सकते हो 0 1 2 3 अप टू। जैसे हम पाइथन में इंडेक्सिंग करते हैं सेम इंडेक्सिंग से यहाँ पर GPU की भी इंडेक्सिंग होती है, राइट। नेक्स्ट आपके सिस्टम में आपको देखना है कि भाई आपका एग्जैक्ट जो 0 वाला डिवाइस है वो आपको चेक करना है, तो आप लिख सकते हो torch.cuda.device और यहाँ पर जो भी आपकी डिवाइस की वैल्यू मिलेंगी आपको 0 1 2 3, तो उसकी आपको जानकारी मिल सकती है। यहाँ पर आपको लिखना है 0, जैसे कि आपका 0 डिवाइस एक्सेस हो रहा होगा, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ब्रैकेट कंप्लीट करना है और उसके बाद आपको एंटर करना है। तो यहाँ पर आपको जानकारी मिल जाएंगी भाई कूड़ा डिवाइस का जो ऑब्जेक्ट है वो ऑब्जेक्ट वैल्यू यहाँ पर मिल जाएंगे आपको। चेक मान लो आपके सिस्टम में मल्टीपल जीपीयू अवेलेबल है और आपको पता नहीं कि भाई कितने डिवाइस अवेलेबल है, तो आपको काउंट करना है डिवाइस, तो आपको लिखना पड़ेगा torch.cuda.device_count bracket complete और उसके बाद आपको एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पर जितने भी जीपीयू अवेलेबल होंगे तो आपको यहाँ पर वैल्यू मिल जाएंगे। मान लो आपके सिस्टम में जीपीयू 1 है तो आपको 1 मिलेगा, मान लो आपके सिस्टम में 2 जीपीयू तो आपको वैल्यू मिलेंगी 2, 3 होंगे तो 3, राइट। तो मेरे केस में जीपीयू अवेलेबल ही नहीं है तो यहाँ पर मुझे वैल्यू मिली है 0। अब मेरे सिस्टम में एनवीडिया का जीपीयू एक भी नहीं है तो उसकी वजह से मेरे को जो वैल्यू मिली है यहाँ पर 0। वो आपको चेक करना है कि भाई जो भी आपका अभी जीपीयू अवेलेबल है आपके सिस्टम में 0 1 2 3 और उसका आपको नेम चेक करना है, राइट। तो उसके लिए आपको लिखना है torch.cuda.get_device_name, right. और उसके बाद आपको यहाँ पर लेना है, जैसे कि आपका अभी 0 इंडेक्स पे जो जीपीयू अवेलेबल है उसका आपको नाम चाहिए तो आपको लिखना पड़ेगा 0 और उसके बाद आपको एंटर प्रेस करना पड़ेगा। ऑब्वियसली मेरे यहाँ पर मेरे सिस्टम में एरर ही मिलने वाला है क्योंकि मेरे सिस्टम में एनवीडिया का जीपीयू अवेलेबल नहीं है, लेकिन आपके सिस्टम में जो भी जीपीयू अवेलेबल होगा उसका नाम मिलेगा। एग्जांपल के तौर पे आपको यहाँ पर आउटपुट दिखाना चाहूंगा। आपको जो आउटपुट मिलेगा इस तरीके का आउटपुट मिलेगा, जैसे कि जो भी डिवाइस रहेगा, जैसे यहाँ पर GeForce GTX 1660 Ti, तो एक जीपीयू का नाम है ये, तो आपको इस तरीके का कुछ आपको नाम मिलेगा जो भी आपके जीपीयू का नाम रहेगा, राइट। तो I hope आपको समझ में आ चुका है भाई हम किस तरीके से कूड़ा को इंस्टॉल करते हैं, cudnn को इंस्टॉल करते हैं और उसके बाद हम किस तरीके से PyTorch को इंस्टॉल करते हैं, टॉर्च विजन को इंस्टॉल करते हैं, ताकि हमारा PyTorch NVIDIA का जीपीयू का एक्सेस करके जो भी हमारी डीप लर्निंग के मॉडल की जो ट्रेनिंग है, इन्फ्रेंस है, वो फास्ट में काम कर पाए, राइट। तो चलो यार इस ट्यूटोरियल को हम ये पे एंड करते हैं। आपके दिमाग में कोई भी सवाल होंगे तो उस सवाल के जवाब के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, राइट। मुझे टाइम मिलेगा तो मैं आपको उनका जवाब देता रहूंगा। तो चलो दोस्तों अब मिलेंगे हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए सीखते सिखाते कुछ इंप्लीमेंट करते रहो। धन्यवाद।